नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा षष्ठ का पाठ सामाजिक विज्ञान का भाग तीन पढ़ेंगे। जैसे पहले मैंने आपको बताया था विविधता की समझ के बारे में, वैसे ही आज हम अब आपको केरल और लद्दाख की भौगोलिक स्थिति के बारे में बताएँगे। जहाँ केरल और लद्दाख की भौगोलिक स्थिति एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, वहीं हम ये देखते हैं कि दोनों क्षेत्रों के इतिहास में एक ही प्रकार के सांस्कृतिक प्रभाव है। दोनों ही क्षेत्रों को चीन और अरब से आने वाली व्यापारियों ने प्रभावित किया है। जहाँ केरल की भौगोलिक स्थिति ने मसालों की खेती संभव बनाई, वहीं लद्दाख की विशेष भौगोलिक स्थिति और ऊन ने व्यापारियों की अपनी ओर खींचा। इसी तरह पता चलता है कि किसी भी क्षेत्र के सांस्कृतिक जीवन का उसके इतिहास और भूगोल से प्राय गहरा रिश्ता होता है। भैया बहनों, हम आगे आपको बताएँगे कि विविध संस्कृतियों का प्रभाव केवल बीते हुए कल की बात नहीं है। हमारे वर्तमान जीवन जीवन का आधार ही काम के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाना है। हर एक कदम के साथ हमारे सांस्कृतिक रीति रिवाज और जीने का तरीका धीरे धीरे उस नए क्षेत्र का हिस्सा बन जाते हैं जहाँ हम पहुँचते हैं। ठीक इसी तरह अपने पड़ोस में हम अलग अलग समुदायों के लोगों के साथ रहते हैं। अपने रोज़मर रोज़मर्रा के जीवन में हम मिलजुल कर काम करते हैं और हम एक दूसरे के रीति रिवाज और परंपराओं में घुल मिल जाते हैं। भैया बहनों, हम आगे आपको बताएँगे कि विविधता में एकता किस प्रकार अनेकता में माना गया है। विविधता में एकता, भारत की विविधता या अनेकता को उसकी ताकत का स्रोत माना गया है। जब अंग्रेजों का भारत पर राज था तो विभिन्न धर्म, भाषा और क्षेत्र के महिलाओं और पुरुषों ने अंग्रेजों के खिलाफ मिलकर लड़ाई लड़ी थी। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अलग अलग परिवेशों के लोग शामिल थे। उन्होंने एकजुट होकर आंदोलन किया, इकट्ठे जेल गए और अंग्रेजों का अलग अलग तरीकों से विरोध किया। अंग्रेजों ने सोचा था कि वो भारत के लोगों में फूट डाल सकते हैं क्योंकि उनमें काफ़ी विविधताएं हैं और इसी तरह उनका राज चलता रहेगा। मगर भैया बहनों, लोगों यहाँ के लोगों ने उन्हें दिखला दिया कि वे एक दूसरे से चाहे कितने भी भिन्न हो, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी जाने वाली लड़ाई में वे सब एक एक थे। इसी के इसी को आगे बढ़ाते हुए हम आपको एक कविता के माध्यम से इसी में बताया गया है। ये कविता जलियांवाला बाग के हत्याकांड के बाद जो गीत एक गाया गया था वो इसे इसके माध्यम से मैं आपको बता रही हूँ। दिन खून के हमारे प्यारे भूल न जाना, खुशियों में अपनी हम पर आंसू बहा के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, सैयाद ने हमारे चुन चुन के फूल तोड़े, सैयाद ने हमारे चुन चुन के फूल तोड़े, वीरान इस चमन में कोई गुल खिला के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे भूल न जाना। गोली खा के सोए जलिया बाग में हम, गोली खा के सोए जलिया बाग में हम, सूनी पड़ी कब्र पर दिया जला के जा जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। हिंदू और मुस्लिमों की होती है आज होली, हिंदू और मुस्लिमों की होती है आज होली, बहते हैं एक रंग में दामन भिगो के जाना।
दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। कुछ जेल में पड़े हैं, कुछ कब्र में गड़े हैं, कुछ जेल में पड़े हैं, कुछ कब्र में गड़े हैं। दो बूंद और आँसू उन पर प्यारे बहा के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। बच्चों, ये गीत अमृतसर में हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद गाया जा, जाता था। इसी के इस हत्याकांड में एक ब्रिटिश जनरल ने उन शांति प्रिय निहत्थे लोगों पर खुलेआम गोलियाँ चलवा दी थी जो बाग में इकट्ठे होकर सभा कर रहे थे। महिला, पुरुष, हिंदू, मुसलमान और सिख कितने सारे लोग थे जो अंग्रेजों की तरह पक्षतापूर्ण नीति का विरोध करने के लिए जमा हुए थे। उनमें से बहुत से लोगों की जानें गई और उनमें से ज़्यादा घायल हुए। यह गीत भैया बहनों उन्हीं शहीदों की याद में गाया गया था। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान उभरे गीत और चिन्ह विविधता के प्रति हमारा विश्वास बनाए रखते हैं। हम भारतीय झंडे की कहानी जानते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ही भारत के झंडे की परिकल्पना की, की गई थी। इसी झंडे को सारे भारत में लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ इस्तेमाल किया था। भैया बहनों, जवाहरलाल नेहरू ने अपनी किताब भारत की खोज में भी लिखा था कि भारतीय एकता कोई बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है, बल्कि बहुत ही गहरी है, जिसके अंदर अलग अलग तरह के विश्वास और प्रथाओं को स्वीकार करने की भावनाएँ, इसमें विविधता को पहचाना और प्रोत्साहित किया जाता है। ये नेहरू ही थे जिन्होंने भारत की विविधता का वर्णन करते हुए अनेकता में एकता का विचार हमें दिया। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित हमारा राष्ट्रगान भी भारतीय राष्ट्रीय भारतीय एकता की एक अभिव्यक्ति है। राष्ट्रगान किस तरह से एकता का वर्णन करता है, इसे भैया बहनों को अपने शब्दों में लिखना है। सभी भैया बहनों को इसके जो क्वेश्चन आंसर है पीछे किताब के, उनको जो मैंने आपको बताया वो इसी पे से देख करके आपको करना है। पहला इसका प्रश्न है, अपने इलाके में मनाए जाने वाले विभिन्न त्योहारों की सूची बनाइए। इनमें से कौन से त्यौहार सभी समुदायों द्वारा मनाए जाते हैं? तो इसमें से अलग अलग जो हम मैंने आपको पहले बताया था, समीर एक और समीर दो की कहानी से आपको मालूम पड़ गया होगा कि किस तरह उनके हिंदू और मुसलमानों के कौन कौन से त्यौहार होते हैं और सभी धर्म के लोग कौन से त्यौहार एक साथ मनाते हैं। पहला, दूसरा था इसके आपके विचार में भारत की समृद्ध और विविध विरासत आपके जीवन को कैसे बेहतर बनाती है? भारत की समृद्ध विविध विरासत आपके जीवन को कैसे बेहतर बनाती है? विविधता में एकता ही हमारे जीवन को बेहतर बनाती है। तीसरा प्रश्न है इसमें आपके अनुसार अनेकता में एकता का विचार भारत के लिए कैसे उपयुक्त है? भारत की खोज किताब से लिए गए वाक्यांश में नेहरू भारत की एकता के बारे में क्या कहना चाह रहे थे? नेहरू जी भारत की एकता के बारे में क्या कहना चाह रहे थे? नेहरू जी ने, जवाहरलाल नेहरू जी ने अपनी किताब में भारत की एकता के लिए उन्होंने कहा है कि ये बहुत ही बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है। एकता, भारतीय एकता बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं, बल्कि ये बहुत ही गहरी है, जिसके अंदर अलग अलग तरह के विश्वास और प्रथाओं को स्वीकार करने की भावनाएँ इसमें विविधता को पहचाना और प्रोत्साहित किया जाता है। ये नेहरू ही ही थे जिन्होंने भारत की विविधता का वर्णन करते हुए अनेकता में एकता का विचार हमें दिया। अगला प्रश्न है इसमें जलियांवाला बाग हत्याकांड के ऊपर लिखे गए गाने को उस पंक्ति को चुने जो आपके अनुसार भारत की एकता का निश्चित रूप से झलकाती है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के जो अभी मैंने जो आपको कविता बताई थी उसके माध्यम से आपको ये इसका अर्थ करके आपको लिखना है। अगला प्रश्न है आपको लद्दाख और केरल की तरह भारत को एक क्षेत्र चुनिए और अध्ययन कीजिए कि कैसे उस क्षेत्र की विविधता को ऐतिहासिक और भौगोलिक कारणों से प्रभावित किया है। क्या वे ऐतिहासिक और भौगोलिक कारण आपस में जुड़े हुए हैं कैसे? ल, आपको लद्दाख और केरल के बारे में जो मैंने बताया था कि लद्दाख जम्मू कश्मीर के पूर्व की पहाड़ी में बसा एक पहाड़ी रेगिस्तानी इलाका है। वहाँ बहुत ही कम खेती संभव है क्योंकि इस क्षेत्र में बारिश बिल्कुल नहीं होती है और ये इलाका हर वर्ष काफ़ी लंबे समय तक बर्फ़ से ढका रहता है। इस क्षेत्र में बहुत ही कम पेड़ उग पाते हैं। पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के गर्मी के महीनों में वहाँ पिघलने वाली बर्फ़ पर निर्भर रहते हैं और एक वहाँ पर खास किस्म की बकरी पालते हैं जिसमें से पश्मीना ऊन मिलता है। ये ऊन काफ़ी कीमती होती है, इसलिए यहाँ के लोग इसे बाहर बेच करके अपना व्यापार इससे करते हैं। ऐसा ही केरल है। केरल भी भारत के दक्षिणी पश्चिमी कोने में बसा हुआ है। ये एक तरफ़ समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरी तरफ़ पहाड़ियों से बसा है। इसी इनमें विभिन्न प्रकार के मसाले मिलते हैं, जैसे काली मिर्च, लौंग, इलायची आदि उगाए जाते हैं। इन मसालों के कारण ये क्षेत्र व्यापारियों के लिए बहुत ही आकर्षण है। सबसे पहले यहाँ पर अरबी और यहूदी व्यापारी केरल आए। ऐसा माना जाता है कि ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस भी लगभग 2000 वर्ष पहले यहाँ पर आए थे। भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय भी उन्हीं को ही जाता है। अरब से कई व्यापारी यहाँ आकर बस गए थे। अपने 700 साल पहले यहाँ पर आए और यात्रा वृत्तांत में मुसलमानों के जीवन का विवरण भी इसमें दिया गया है। मुसलमान समुदाय की बड़ी इज़्ज़त थी और ऐसा माना जाता है कि वास्को डी गामा भी पानी के जहाज़ से यहाँ पर पहुँचे थे। इसी कारण से यहाँ पर सभी ऐतिहासिक प्रभावों के कारण ही केरल के लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं। इनमें यहूदी, इस्लाम, हिंदू और बौद्ध धर्म शामिल है। या आपको इन प्रश्नों के सबको अपनी होमवर्क की ये कॉपी बनाओगे भैया बहना भैया बहनों, आपको उसी में ये प्रश्न के आंसर आपको उसमें लिखनी है। अब आपका ये जो तीसरा भाग भाग तीन आपकी सामाजिक और राजनीतिक विज्ञान जो मैंने पढ़ा है, ये भाग तीन था आपका। अब आपके भाग तीन का ये प्रश्न, ये पूरा पाठ पूरा हो गया है। अब अपन भाग एक का पाठ पढ़ेंगे। धन्यवाद।